नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। एक नजर डालेंगे फटाफट खबरों पे। बदायूं में सुअर के हमले से बच्चे की मौत हो गई। आपको बता दें कि सूरज नाम का 12 साल का बच्चा सरसों के खेत के पास बकरी चराने गया हुआ था कि अचानक उस पर जंगली सुअर ने हमला कर दिया। घायल बच्चे की हायर सेंटर बरेली ले जाते समय मौत हो गई। घटना के बाद मृतक के परिवार में कोहराम मचा हुआ है। कानपुर देहात में मिशन शक्ति की ब्रांड एम्बेसडर और जनपद की मुख्य विकास अधिकारी सौम्या पांडे के नेतृत्व में सहायता समूह की महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश्य से कई योजनाओं को संचालित किया जा रहा है। इसी के अंतर्गत समूह की महिला सदस्यों को सामुदायिक शौचालय के साफ सफाई और रखरखाव के लिए ग्राम पंचायत द्वारा छह हजार रुपये प्रति महीना दिया जाएगा। Uttarpradesh के अमरोहा में खेत पर पानी चलाने गए 45 वर्षीय किसान इंद्रपाल का शव मिला तो उसके परिजनों में कोहराम मच गया। इलाके में सनसनी फैल गई। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और जांच पड़ताल शुरू की। कौशांबी में बरम बाबा मंदिर के दान पात्र का ताला तोड़कर चोरों ने हजारों रुपए पार कर लिए। चोरी की घटना सामने के घर में लगे सीसीटीवी कैमरों में कैद हो गई। सुबह मंदिर पूजा करने पहुंचे लोगों ने दान पात्रों को टूटा देख चोरी की सूचना पुलिस को दी। फिलहाल पुलिस चोर की तलाश में जुटी है। फर्रुखाबाद में तेज रफ्तार वाहन ने शख्स को टक्कर मार दी। हादसे में शख्स की मौत हो गई। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा और फरार चालक की तलाश शुरू की। संभल में मौनी अमावस्या पर घाट में उमड़ी श्रद्धालुओं की भीड़। श्रद्धालुओं ने गंगा में आस्था की डुबकी लगाते हुए परिवार की खुशहाली के लिए भगवान से प्रार्थना की और साथ ही इस दौरान मौके पर सुरक्षा व्यवस्था के लिए पुलिस कर्मी भी मौजूद थे। कानपुर देहात जिलाधिकारी कार्यालय में जन सुनवाई के दौरान पीड़ित ओम प्रकाश ने अपनी परेशानियां जिलाधिकारी के सामने रखी, जिसके बाद जिलाधिकारी डॉक्टर दिनेश चंद ने मामले को संज्ञान में लेते हुए उप जिलाधिकारी को तत्काल पीड़ित के प्रकरण को निस्तारित करने के निर्देश दिए। आगरा में चंबल नदी में मगरमच्छ का शव मिलने से वन कर्मियों में हड़कंप मच गया। सूचना मिलते ही अधिकारी मौके पर पहुंचे और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। फिलहाल अधिकारी मामले की तफ्तीश कर रहे हैं। एटा में सरकारी स्कूल का छज्जा गिरने से एक मजदूर की मौत हो गई और दो शख्स घायल हो गए, जबकि पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा और घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। खबर प्रतापगढ़ से है, जहां ओवरब्रिज की रेलिंग तोड़कर गंगा में ट्रक गिर गया। हादसे में कंडक्टर और चालक घायल हो गए। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। मुरादाबाद में बदमाशों के हौसले इतने बुलंद हैं कि बदमाशों ने एक होम्योपैथिक डॉक्टर के यहां डकैती की घटना को अंजाम दिया। बदमाश ने डॉक्टर के परिवार को बंधक बनाकर करीब चालीस हजार रुपए की नकदी सहित 45 तोला सोना लेकर फरार हो गए। डॉक्टर की तहरीर पर मुकदमा दर्ज कर बदमाशों को पकड़ने के लिए 5 टीमें गठित की गई हैं।
यूपी के बुलंदशहर में राम मंदिर समर्पण निधि की फर्जी रसीदें छापवाने के मामले में खुर्जा कोतवाली में एफआईआर दर्ज की गई। ये एफआईआर श्री राम जन्मभूमि निधि समर्पण अभियान के जिला प्रमुख सरवचन सिंह की तहरीर पर तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। कानपुर देहात में देवर ने भाभी के ऊपर बोतल से तेजाब डालकर मौके से फरार हो गया। महिला को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उस महिला की एक आंख चली गई। पुलिस मामले की जांच में जुटी। हापुड़ में एक युवक ने दिन दहाड़े युवती को गोली मार दी। हादसे में युवती घायल हो गई। ग्रामीणों ने युवती को अस्पताल में भर्ती कराया। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुटी। हरदोई सपा नेता रामज्ञान गुप्ता के नेतृत्व में नगर की कई समस्याओं को लेकर हरदोई जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा। सपा नेता रामज्ञान गुप्ता ने ज्ञापन के माध्यम से मांग की और नगर पालिका परिषद हरदोई में भ्रष्टाचार के कई आरोप लगाए हैं। फटाफट खबरों में बस इतना ही, लेकिन और खबरों के लिए आप देखते रहिए News World India.